जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 19 दिसंबर और 20 दिसंबर 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, क्या योग है, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या शुभ तिथि होगी और उन सभी का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, व्यापार करने वाले लोगों के लिए ये दिन कैसा रहेगा, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, स्वास्थ्य, इन सभी चीजों के बारे में हम विस्तार से जानेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 19 दिसंबर का दिन, ये मार्गशीर्ष माह की पूर्णिमा तिथि है। मृगशिरा नक्षत्र रहेगा इस दिन। चंद्रमा मिथुन राशि में है, सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में है और सुबह दस बजकर दस मिनट तक शुभ नाम का योग बनेगा। उसके बाद शुक्ल नाम का योग बनेगा। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक। 20 दिसंबर सोमवार का दिन, कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि, आर्द्र नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा मिथुन राशि, सूर्य धनु राशि और शुक्ल नाम का योग है। इसके बाद ब्रह्म नाम का योग भी बनेगा। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति दोनों ही दिन मिथुन राशि में है। अब सिंह राशि के लोगों के लिए मिथुन राशि में जो चंद्रमा की स्थिति है वो किस तरह के प्रभाव लाएगी, तो पहले 19 दिसंबर की बात करते हैं जो कि पूर्णिमा का दिन है। इस पूर्णिमा के दिन, जो भी पूर्णिमा का दिन होता है उस दिन भगवान विष्णु के निमित्त व्रत किया जाता है और चंद्रदेव की पूजा अर्चना की जाती है, क्योंकि चंद्रदेव इस दिन पूर्ण सोलह कला, कलाओं से परिपूर्ण होते हैं। शाम का समय चंद्रदेव को अर्घ्य दिया जाता है। इससे अगर चंद्र संबंधी कोई भी अशुभ प्रभाव आपके ऊपर है तो इस दिन चंद्रमा की पूजा करने से उन अशुभ प्रभावों में कमी दे, देखी जा सकती है या चंद्र दोष को समाप्त किया जा सकता है। अब राशिफल के बारे में जानते हैं 19 दिसंबर का। तो इस दिन आप अपने जीवन साथी के साथ अपनी पारिवारिक समस्याओं को साझा करते हुए दिखेंगे और ये वक्त होगा जब आप एक दूसरे के साथ मिलकर हर तरह की समस्याओं को दूर करने का प्रयास करेंगे। एक दूसरे के साथ अच्छा समय भी बिताएंगे और ये जो समय होगा ये आपकी जोड़ी को मजबूत करने के लिए बहुत अच्छा है। घर में सुकून का माहौल होगा, खुशी का माहौल होगा। परिवार के सदस्य एक दूसरे के साथ ज़्यादातर व्यवहार में खुलापन रखेंगे, एक दूसरे का साथ देंगे। घर के कामकाजी, घर के कामकाज में आज आप समय भी बिताने वाले हैं। ये छुट्टी का दिन है।
बीते दिनों में जितना धन आपने अर्जित किया है, आज कुछ उसको लेकर प्लान आप कर सकते हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग आज आप कर सकते हैं। व्यापारियों के लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है। व्यापार करने वाले जातकों के लिए कहीं ना कहीं से कुछ अच्छी चीज़ें या अच्छे न्यूज़ मिलने का समय आज कहा जा सकता है। पुराने परिचितों से मिलने जुलने का समय है, पुराने रिश्तों को एक बार फिर से तरोताजा करने का दिन है। ये समय प्रेम जीवन के लिए भी बहुत ही उपयुक्त रहने वाला है और दाम्पत्य जीवन के लिए भी ये समय काफ़ी उपयुक्त है। छुट्टी का दिन है आज। किसी आ, सेमिनार वगैरह में आपको जाने का मौका मिल सकता है और वहां जाकर काफ़ी कुछ सीखने को भी आपको मिलेगा। भविष्य को लेकर अगर आपने कुछ चिंता ज़्यादा की है या आप कुछ करना चाहते हैं, कुछ ऐसा इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच रहे हैं, तो आज कुछ लोगों से बातचीत करके आपको काफ़ी सुकून मिलेगा। कुछ चीज़ें हैं जो आपकी समझ में आएंगी, कुछ चीज़ें नहीं जानने को मिलेंगी। लेकिन कोई भी अगर आप कार्य करना चाहते हैं तो किसी भी कार्य को जल्दबाजी में ना करें। हर तरह से परख कर आप निवेश करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। घर में कुछ बदलाव हो सकते हैं जो आपको भावुक कर सकते हैं। अगर आप अपनी भावनाएं जाहिर करना चाहते हैं तो अच्छा है, अपनी भावनाओं को उन जिस किसी के भी समक्ष आपको जाहिर करनी है उनके समक्ष आप करें तो अच्छा रहेगा। इससे आपको काफ़ी रिलैक्स महसूस होगा। अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे, अपने व्यक्तित्व, अपने रंग रूप पर आप ध्यान देंगे जो आपके अंदर एक पॉजिटिविटी लेकर आएगी। बाकी कार्यक्षेत्र के लिए दिन ठीक ठाक है। जो जातक व्यापार करते हैं या जो जातक डेली इनकम वाले हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा है। आज प्रेम जीवन के लिए भी समय जो है काफ़ी अनुकूल बना हुआ है। अब 20 दिसंबर की बात करते हैं। 20 दिसंबर का दिन चंद्रमा मिथुन राशि में ही है और इस दिन ब्रह्म नाम का योग बना है। बौद्धिक तौर पर आप काफ़ी सक्रिय रहेंगे और ये जो दिन है ये उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जो किसी शोध का कार्य करते हैं या किसी मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए हैं, तो उन लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अच्छे संकेत मिल रहे हैं आज आपके लिए। आज आप अपने दैनिक जीवन में थोड़ा नियमित रहेंगे और कुछ बदलाव भी बढ़ होता हुआ देखेंगे। आपके पास जो खाली समय होगा उस समय का उपयोग आप कुछ सीखने के लिए कर सकते हैं, कुछ नया जानने के लिए कर सकते हैं। रास्ते में कोई भी चुनौती हो उसको पार करके आप आगे बढ़ेंगे। आज आपको लगेगा कि जो सफलता आप प्राप्त करना चाहते हैं उसे बड़ी आसानी से प्राप्त कर सकते हैं और ये सब ग्रहों की स्थिति के अनुसार ही आपके मन में आज होने वाला है। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आप जो कर सकते थे वो आप करेंगे और उसका रिजल्ट आपको पॉजिटिव ही दिखेगा।
कुछ लोगों को आज बड़ी उपलब्धियों का दिन भी है और अपनी उपलब्धियों को देखकर आप खुद भी हैरान हो जाएंगे। ये समय है एंजॉय करने का, ये समय है अपनी उपलब्धियों पर गर्व करने का। आमतौर पर आर्थिक रूप से तो ये दिन जो है आपके लिए अच्छा ही रहेगा। कोई ऐसी आर्थिक समस्या आपके लिए नहीं खड़ी हो रही है। आय के साधन आपके लिए सुदृढ़ रहेंगे, स्थिर रहेंगे। कोई मौका अगर आपको मिलता है तो उस मौके को अपनी लापरवाही के कारण हाथ से ना जाने दें। अगर कोई मौका आपको दिखता है कि हाँ, उस मौके का आप फायदा उठा सकते हैं, इस चीज़ पर आप काम कर सकते हैं, तो अच्छा रहेगा कि आप उस पर अमल करें। अगर आप सोच विचार में रहेंगे तो ये मौका आपके हाथ से चला जाएगा, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। किसी तरह की उधारी लेने या उधारी देने से आपको बचना होगा आज के दिन, क्योंकि आज के दिन उधार लेना या देना आपके लिए काफ़ी मुश्किल भरा रह सकता है। आपके मन में कुछ नए विचार होंगे जो आपको एक साथ कई कामों को करने के लिए प्रेरित करेंगे। अपने भविष्य के लक्ष्यों पर चर्चा करते हुए दिखाई देंगे। बाकी ऑफिस में किसी बात को लेकर क्रोध या आवेश आ सकता है, तो ऐसी स्थिति में वाद विवाद की स्थितियों से दूर रहें तो अच्छा है, इससे पहले कि आप बात को बिगाड़ें और अपने जो आपका जीवन है, जो आपका आप मानहानि की तरफ आप इस दौरान बढ़ सकते हैं। तो इस, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। बाकी दोनों दिन आपके लिए अच्छे रहने वाले हैं। कुछ उपाय हैं जो आपको करने चाहिए। उपाय के तौर पर आप जो 19 दिसंबर का दिन है, इस दिन चंद्रदेव को शाम के समय दूध में थोड़ा सा जल मिलाकर आप अर्घ दे सकते हैं, जो आपके लिए पॉजिटिव रिजल्ट लेकर आएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।